जहिन साथियों, साथियों आज हम लेकर हाजिर हैं कोर्स टू जिसका नाम है कॉंटेंप्रोरी इंडिया ओफ एजुकेशन के मौस्ट वी वी आई कोश्चन के साथ तो दोस्त आज का कोश्चन है दर्सन सास्तर की परिभाशा दें एवं सिच्छा से इनका संबंध बताईए यानि कि दर्सन सास्तर क्या है और इसके बारे में बताना है और इसको सिच्छा से किस परकार संबंधित है इसको भी चर्चा करना है तो चलिए इसके answer के और आगे बढ़ते हैं answer में लिखा है दर्सन सास्थ्र वह ग्यान है जो परम सत्य एवं सिधान्त और उनके कार्णों की विवेचना करता है यानि कि दर्सन सास्थ्र क्या होता है तो ये क्तरा का ग्यान है जिसमें शत्य और सिधान्त के कारणों की विवेचना किया जाता है दर्शन या थारत की परक के लिए एक द्रिष्टी कोन है यानि कि दर्शन का मतलब होता है कि किसी की परक के लिए किसी की टेस्ट के लिए एक द्रिष्टी कोन दार्शनिक चिंतन मुलतह जीवन की अर्थवता की खोज का प्रयाय है यानि चिंतन क्या है तो मुल रूप से जीवन के अर्थ के जीवन में जो खोज है उसके बारे में इसकी जानकारी प्राथ होती है वस्तुता दर्शन सास्त्र स्वत्व तथा समाज और मानो चिंतन तथा संग्यान की परकिरिया के समान नियमों का विज्ञान है यानि कि दर्शन सास्त्र क्या काम क्या है तो समाज और मानो चिंतन के लिए संग्यान की परकिरिया के समान नियम यानि कि जो चिंतन का एक हम लोगों के अंदर कुछ सोच की भावना होनी चाहिए तो उस सोच की भावना को व्यक्त करने के लिए एक समान नियमों का विज्ञान है दर्सन सास्त्र समाजिक चेतना के रूप में से एक है यानि कि दर्सन सास्त्र जो है वो समाजिक चेतना में से सबसे प्रमुख है एक है दर्सन उस विद्या का नाम है जो सत्य वम ज्यान की खोज कराता है यानि दर्सन वह एक विद्या का नाम है जिसमें शत्य और ज्यान की खोज को करता है सतिय और ग्यान को देखकर समझा जा सकता है ब्यापक अर्थ में दर्शन, तर्ख पूर्ण, विधी पूरवक और क्रमवद विचार की कल़ा है यानि कि अगर ब्यापक अर्थ में देखा जाए तो दर्शन क्या है? एक तर्ख से जुड़ा हुआ है एक बिधी से जुड़ा हुआ है और एक बिचार की कला है भारतिय दर्सन का इतिहास अत्यांत पुराना है यानि कि जो भारतिय दर्सन है उनका इतिहास बहुत ही पुराना है यह पिढ़ी दर्पिढी अर्जित दर्सन है जिसका जो जिक्र हम करेंगे वो पिढ़ी दर्पिढ उसको collect करके रखा गया है इसके जड़ तक जाना असंभव है यानि कि इतना इतना भारतिय दर्शन का इतिहास है कि उसको हम लोग क्योंकि पीड़ी दर पीड़ी इतिहास बढ़ते रहता है तो उसके जड़ तक के जाना बहुत ही मुश्किल है दर्शन विवीन विसयों का विसलेशन है यानि दर्शन जो है अलग-अलग subject का अलग-अलग विसयों का एक समूहन है भारतिय दर्शन में चेतना की मिमान सा अनिवार है जो आधुनिक दर्शन में नहीं है यानि कि भारतिय दर्शन में जो चेतना है जो ख्याल है उसकी मिमान सा अनिवार उसका वर्दद बहुत ही जरूरी है लेकिन आज के हाधुनिक दर्शन में ऐसा नहीं है भारतिय दर्शन में परम सता के साथ सचतकार करने का दूसरा नाम ही दर्शन है अगर भारतिय दर्शन देखा जाए तो उसमें सत्य को सता को सचतकार करने का दूसरा नाम है यानि कि किसी को भी प्रमुख मान लेने से उस्वी को दर्शन समझे जाने लगता है भारतिये प्रमपरा के अनुशार मनुश्य को प्रमसता सग्यात ग्यान हो सकता है भारत के प्रवाद के अनुशार किसी को भी मनुश्य को परम्सता मान लिया जाता है य spaced out should वो आइसा ट्रीट किया जाता है ताकि यही बहुत बड़ा ग्यानी है उनकी इनहीं के पाद बगागत दर्शन है तो लोग उन्हें को दर्शन करने के लिए भीड लगा है प्रयास किया गया है दर्शन के दो भावों में बांटा गया है एक का नाम है आस्तिक और एक का नाम है नास्तिक अब चला जड़ा समझते हैं कि भारतिये दर्शन में जो आस्तिक और नास्तिक है उसका क्या-क्या रोल है तो चलिए आगे हम लोग देख रहे हैं कि क्या रोल्स है तो आगे लिखा जो इश्वर यानि कि सीव यानि कि भगवान तथा वेदोवत वेदोवत का मतलब वेदो के अनुसार जो बातें सीखाई गई है जिस दिवताओं के बारे में ग्यान दिया गया है उन बातों को न्याय रूप से बैसेसिक रूप से संख्या योग बिमान सा पर विशवास करता उश्य आस्तिक माना जाता है मतलब सिधा साधा एक बात कि जो ब्यक्ति इस्वर में विश्वास रखता है वेदों में दी गई बातों को सही मानता है और किसी न किसी भग्मान को सच्छ रूप में देखता है तो उसको हम लोग आस्तिक नाम से जानते हैं और जो नहीं करता है जो ब्यक्ति इस्वर में विश्वास नहीं करता है, भग्वान में विश्वास नहीं रखता है, उसको हम लोग नास्तिक कहते हैं आगे लिखा है आस्तिक दर्शन के अंतरगत छे दर्शन आते हैं आस्तिक दर्शन के अंतरगत छे दर्शन आते हैं, पहला का नाम है मिमांसा, दूसरा का नाम है न्याय, तीसरा वैसे सिख, चौथा सांख, पांचवा योग और छठा वेदान्थ तो इतने सारी चीजें आती हैं किस में? आस्तिक में, आस्तिक में इधनी सारी छे चीजों का वर्नन किया गया है फिर आगे हम लोग आते हैं नास्तिक, तो नास्तिक दर्शन के अंतरगत तीन दर्शन का वर्नन किया गया है पहला का नाम है चारवाक दर्शन, बौध दर्शन, जैन दर्शन यानि कि इनी दर्शन का नाम याद रखना है जो किस में आते हैं नास्तिक में फिर आगे लिखा है दर्शन या फिलोस्फी दर्शन सास्त्र को हम लोग इंगलिस में फिलोस्फी भी कहते हैं तो दर्शन यानि की philosophy का क्या meaning है तो भारतिय दर्शन में चेतना के मिमान सा अनिवार है यानि भारतिय दर्शन को अगर माने तो उसमें चेतना को यानि की ज्यान को चेतना मतलब होता है आपको नहीं बोलता है कि आपको चेत फिकर नहीं है मतलब कि क्या आपको एक यादास्त का जिक्र किया गया है जो आधूनिक दर्शन में इसका नहीं किया गया मानो जीवन का चरम लच्छ दूखों से चोटकारा प्राप्त करके चीर आनन्द की प्राप्ती है यानि कि आध meant जीवन अगर देखा जाया तो उसका लच्छ दूखों से चोटकारा प्राप्त करके आनन्दित महसूस करता है जिसे जो ब्यक्ति बहुत दुखी है जब दुख से सुखाता है तो थोड़ा सा आधंदित महसूस करता है भारतिये दर्शन का लच्छ दुखों के मूल कारण अग्यान से मानों की मुक्ति दिलाकर उसे मोच प्राप्ति करवाना है यानि भारतिये दर्शन का लच्छ है कि जिस ब्यक्ति के जीवन में अगर दुख आया है या अग्यानता है उसको उसे मुक्ति दिलाकर उसे मोच की प्राप्त करवाया जाए अगर लिखा है दिरिश्यते हानेनेती दर्शनम याद रखिए एक तरह का संस्क्रीत का एक वर्ड है दिरिश्यते हानेनेती दर्शनम इसका मतलब क्या हुआ अथार्थ अशत एवं सत्पदार्थों का ग्यान ही दर्शन है दिखे संस्क्रीट का एक वर्ड है दिश्यते हानेनेती दर्षनम इसका मतलब हुआ कि असत्त्य है चैसत्य है यिसी को ग्यान का दर्षन माना गया है भारतिय दर्षन भारतिय दर्षन को अगर देखा जाए भारतिये दर्शन में परंसत्ता के साथ साचात्कार करने का दूसरा नाम ही दर्शन है यानिकि भारतिये दर्शन में सत्ता को साचात्कार रूप से यानिकि सत्ते बात को सही बात को सही ढंग से दर्शाना ही दूसरा दर्शन नाम दिया गया है भारतिय परमपरा के अनुशार मनुश्य को परमसत्ता का साचात ग्यान हो सकता है यानि भारतिय परमपरा के अनुशार भारत में जो परमपरा है उस परमपरा के अनुशार देखा जाए तो मनुश्य को क्या है एक परमसत्ता का साचात गार ग्यान हो सकता है मतलब एक अच्छी ग्यान प्राप्त हो सकती है तो इस तरीके से साथियों ये थे आपके Contemporary India Education के Most Important Question तो दोस्त आज के लिए इतना ही फिर हम अगले वीडियो में आपके साथ जूड़ते हैं एक नई Most VVI Question के साथ जो Course No.2 Contemporary India Education का होगा तो साथियों आज के लिए इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद